दोस्तों, जितने भी Smartphone brands हैं ना, उसकी एक रियलिटी मैं बता सकता हूँ, क्योंकि जितनी भी स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी से आज के समय में क्या लगता है आपको, खुद स्मार्टफोन बनाती? वेल ऐसा नहीं है। ये एक थर्ड पार्टी के ऊपर रिलाई करते जिसे कहते हैं ODM, ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरर, जो कि इनके हिसाब से, इनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से फोन बनाता है और ये कंपनी उस फोन को लेती है और मार्केट में बेचना शुरू कर देती है। लेकिन बात करें तो ये कहानी कोई चीज नई नहीं है। इससे पहले माइक्रोमैक्स ने भी सेम काम किया था। माइक्रोमैक्स क्या करती थी, अपने सभी फोन्स को चाइना से उठाती थी, रीब्रांड करती थी, अपना लोगो लगाती थी, मार्केट में बेचती थी। और 2024 में आज भी ज्यादातर कंपनीज यही काम कर रही है। चलिए कुछ इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ और इनसाइड स्टोरी बताता हूँ। मोटोरोला जैसी कंपनी के 90% फोन्स आज के समय में ODM बेस्ड है। सिर्फ 10% फोन्स ऐसे जो वो खुद इन हाउस डिजाइन कर रहे हैं, जिसमें उनकी एज सीरीज आती है। लेकिन जो मोटो जी सीरीज और उनके बजट फोन्स होते हैं, सबके सब किसी थर्ड पार्टी ODM से बनवा रहे हैं। यहाँ पे आपको Xiaomi जैसी कंपनी के बारे में बात कर रही है जिसमें Redmi और poco रहते हैं। तकरीबन 78% उनके फोन्स ऐसे हैं जो यहाँ पे ODM से लोग बनवाते हैं। यहाँ तक की बात करें वीवो की, तकरीबन 52% वीवो के फोन है, स्पेशली वाई सीरीज के फोन्स और टी सीरीज के फोन, ये ODM बेस्ड होते हैं। ऑनर जैसी कंपनी के बारे में बात करें 40% फोन है। इवन चाइना की हुआवे की बात करें 44% ODM फोन है। इवन बात करें यहाँ पे OPPO ग्रुप की, जिसके अंदर realme, OnePlus, OPPO तीनों इंक्लूडेड है, इनके तकरीबन 39% फोन ऐसे जो ODM बेस्ड है। और realme की खास बात है कि आपको लगता है ना हर दो हफ्ते में नया फोन निकाल देते हैं realme वाले, कैसे निकाल लेते? कभी सोचा ODM के भरोसे जितने भी बजट है फोन्स होते हैं ना realme के, सबके सब ODM बेस्ड है। यहाँ तक कि आपको बता सकता हूँ Samsung जैसी कंपनी जो दुनिया की सबसे बड़ी स्मार्टफोन मेकर है, उसके भी सभी फोन्स ओरिजिनल नहीं है। 27% फोन Samsung के ऐसे जो वो खुद नहीं बनाते, किसी ODM से बनवाते हैं। और ये सीरीज होती है एफ सीरीज और एम सीरीज जो ODM बेस्ड है। यहाँ पे सिर्फ एप्पल ही एक ऐसी कंपनी है जिसके सभी iPhones in house Apple design करता है और थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से बनाता है, लेकिन उसकी डिजाइनिंग उसने यहाँ पर खुद करी है। ODM वो रहता है जो आपको सिर्फ बताता है, यानी कि एक कंपनी का सामने से आना है, उसको बताना है कि हमारी ये ये रिक्वायरमेंट है, इसके हिसाब से हमें प्रोडक्ट बताओ कौन सा सही रहेगा, और ये फोन लो और उसको मार्केट में बेचना शुरू कर दो। ODM का खेल यहाँ पे ऐसा रहता है। और आज के समय में ODM का खेल सिर्फ मोबाइल फोन तक सीमित नहीं है। ये बोट, फायर बोल्ट, इनकी जो वॉचेस और TWS होते हैं ना, ये भी ODM प्रोडक्ट है। ये लोग खुद बैठ के खुद डिजाइन नहीं करते, ODM के पास जाते, उनसे बोलते कि हमें प्रोडक्ट चाहिए, लो प्रोडक्ट, अपना लोगो लगाओ, बेचो। बेसिकली कहानी चलती है। लेकिन 2024 और जब 25 आने वाला है तो कहानी में कुछ ट्विस्ट है। ODM जो कंपनी रहती है ना, इसके पास कई सारे प्रोडक्ट्स रहते हैं, बहुत बड़ा कैटलॉग रहता है। वो अपना कैटलॉग दिखाते हैं सामने वाले को और बताते हैं कि आप कौन सा मोबाइल फोन किस टाइप का लेना चाहते हो। और ODM कंपनी से मैंने भी बात करी थी तो उनसे एक इंटरेस्टिंग इंसाइट मेरे को पता चला कि यहाँ पे यार जितना बड़ा ऑर्डर होगा ना, उतना बड़ा आपको कस्टमाइजेशन मिल जाएगा और जैसा आप बोलोगे वैसी सारी चीजें हो जाएंगी। यहाँ तक कि ये लोग पैकेजिंग भी हैंडल कर देंगे, अगर आपको लोगो चाहिए वो लोगो लगा देंगे ये लोग। यहाँ तक कि software में चाहिए कि आपका नाम आए, आपका लोगो आए, वो ये कर देंगे। अबाउट सेक्शन आपको चेंज कर देंगे, प्रोडक्ट को पूरा बना देंगे, पैकेजिंग भी कर देंगे और इंडिया में शिप भी कर देंगे।
ये सारा का सारा जो काम होता है ये ODM हाल यहाँ पे कर सकता है, जिस वजह से एक मोबाइल फोन को बना पाना आज के कंपेटिटिव मार्केट में काफी आसान हो गया, क्योंकि जहां कंपनी अपने सारे रिसोर्सेस एक सस्ते फोन में लगाने की बजाय अपने महंगे फोन प्रीमियम में लगा सकती है, उसको बेटर करने में लगा सकती है, वहां पे वो लोग फोकस करेंगे। और जहां पे वॉल्यूम का खेल है वहां पे ये लोग ODM का सहारा ले सकते हैं। इस वजह से एक नई कंपनी हाइपोथेटिकली स्टार्ट कर पाना आज के समय में आसान है। ODM का यूज करके ये चीज कर पाना पॉसिबल है। लेकिन ODM का सिर्फ यूज करके आप एक कंपनी स्टार्ट कर सकते हो, उसे सक्सेसफुल नहीं बना सकते। इवन पहला जो नथिंग फोन था उसने भी ODM का सहारा लिया था और वहां पे उनका ODM पार्टनर था BYD, जिसने शुरुआती दिनों में नथिंग OS यहाँ पे बनाया था। इस वजह से शुरुआती दिनों में नथिंग के प्रोडक्ट्स में क्वालिटी के इश्यूज थे, कई बार software में ग्लिचेस थे। धीरे धीरे नथिंग वालों ने चीजें चेंजेस करे, अपने आप को इवॉल्व किया। आज के समय में software पर भी कंट्रोल है और ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा ODM प्रोडक्ट ये लोग उठा लेते, नहीं, कई बार उसके अंदर अपने हिसाब से चेंजेस करते और अपने हिसाब से बदलाव करके दिखाते हैं। हालांकि ये बात मैं TWS और स्मार्ट वॉचेस के लिए नहीं कह सकता, जहां पे पूरा मार्केट ज्यादातर ODM प्रोडक्ट से भरा पड़ा है, जहां पर एक कंपनी ऐसा लगता है कि ये लोग Xiaomi के लिए भी ईयरफोन बना रहे हैं, realme के लिए भी बना रहे हैं, OnePlus के लिए भी बना रहे हैं और सामने से Honor के लिए भी बना रहे हैं। यार यही कहानी है। लेकिन एक सवाल देखना है, क्या ODM का प्रोडक्ट यूज करना क्या गलत चीज है? बिल्कुल गलत नहीं है। ODM का प्रोडक्ट अगर आपको सही मिल रहा है, वैल्यू फॉर मनी, प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी है तो अच्छा है, क्योंकि ODM जो रहता है ना वो मल्टीपल प्रोडक्ट्स बनाता है, उसके सस्ते प्रोडक्ट भी होता है, उसका महंगा भी होता है, वो क्वालिटी प्रोडक्ट भी बना देगा, वो इंफीरियर क्वालिटी का भी बना देगा। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या लेना चाहते हो। अगर कोई भी कंपनी बेकार क्वालिटी का थर्ड क्लास प्रोडक्ट अगर आपको चिपका रही है ना, तो आप समझ जाओ कि उस प्रोडक्ट से दूर रहना है। कंपनी के पास एक अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पर ये लोग एक अच्छा प्रोडक्ट आपको डिलीवर कर सकते हैं, लेकिन वो लोग ये चीज बिल्कुल भी नहीं करते हैं। और वहां पे मेरे को प्रॉब्लम होती है कि लोगों को उनके पैसे की सही वैल्यू मिलनी चाहिए, नहीं तो यहाँ पर ODM कंपनी लाने का फायदा क्यों है। और कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो ODM का सहारा लेती हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे फोन्स, अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स को अगर सस्ते रेट के अंदर अवेलेबल करवाए तो बहुत अच्छी चीज है। नहीं तो अगर ODM नहीं होते तो कई बार आपको सस्ते में अच्छे smartphones देखने को मिल ही नहीं पाते, क्योंकि ODM के साथ ही यहाँ पर एक खेल रहता है। इसी के साथ ही ODM के साथ मैंने एक और इंटरेस्टिंग चीज देखी। जब मैंने कुछ ODM कंपनी से बात करी तो उनका ये कहना था कि अक्सर जो सामने वाली कंपनीज होती है वो उन्हें एक्स्ट्रा software अपडेट के लिए पैसे नहीं देती हैं। अगर आप हमें और पैसा दो तो हम धीरे धीरे software अपडेट भी रोल आउट कर सकते हैं, यानी कि कंपनी को बस यहाँ पे एक्स्ट्रा पैसा देना है और आने वाले समय में उसको software अपडेट भी अपने फोन के अंदर डिलीवर करवा सकते हैं। लेकिन इन द एंड उस कंपनी के हाथ में ये चीज है कि उसे software अपडेट या यूजर को कैसा एक्सपीरियंस देना है वो। और ODM प्रोडक्ट के साथ एक खतरनाक चीज मैंने देखी, वो होती है यहाँ पे इनकी रिपेयरेबिलिटी का। जैसे कि मैंने बताया कि मोटोरोला के 90% फोन्स ODM बेस्ड है और मोटोरोला की आफ्टर सेल सर्विस कैसी वो भी आप जानते हैं। ऑनर कंपनी का आप देख सकते हैं एग्जांपल कि ऑनर के भी फोन्स कुछ ODM बेस्ड है, लेकिन ऑनर के कोई भी फोन इंडिया में नहीं बनता, ये फोन अपने बाहर से लेकर आते हैं, जिस कारण से इनको आफ्टर सेल्स में भी दिक्कत आती है। ये भी एक अलग इशू यहाँ पर बन के बैठा हुआ है। इसके साथ ही इंडिया में देखा जाए तो ODM जो है वो smartphones तक लिमिटेड नहीं है। यहाँ पे 90% जो स्मार्ट टीवीज है वो भी ODM में से, जिसकी डिक्सन टेक्नोलॉजीज और रेडियंट टेक्नोलॉजीज ये कुछ ऐसे दो एग्जांपल है जो ODM पार्टनर है गूगल के साथ। इनके पास गूगल के एंड्रॉइड टीवी का लाइसेंस है, जिस कारण से एंड्रॉइड टीवी बना सकते हैं। सामने वाली कंपनी इनके पास आएगी, उसके अपना लोगो लगाएगी और ये लोग अपना बेचना शुरू कर सकते हैं। ये भी काम यहाँ पर होता है। और जब Oneplus ने भी अपने कुछ टीवीज निकाले थे शुरुआती दिनों में, realme ने भी निकाले थे, सब ODM बेस्ड है। इवन Xiaomi का भी यही सीन है। हाल ही में Oneplus और realme ने टीवी बनाना बंद कर दिया, लेकिन सरप्राइजिंग चीज ये कि अब जाके उनके टीवी को अपडेट आया। उसके पीछे का आंसर भी ODM है, क्योंकि ODM ने जितने भी टीवीज बनाए थे उनको गूगल की तरफ से मैंडेट था कि उन्हें एक software अपडेट एंड्रॉइड वर्जन का यहाँ पर देना है, नहीं तो गूगल उनका एंड्रॉइड टीवी का लाइसेंस कैंसिल कर देगी। इसलिए लाइसेंस कैंसिल ना कर दे, इसलिए एंड्रॉइड टीवी के अंदर जो वर्जन अपडेट होता है ना, उन्होंने प्रोडक्ट डिसकंटिन्यू होने के बाद भी यहाँ पे रोल आउट कर दिया। ये भी एक चीज चलती है यहाँ पे। देखो ODM अच्छा या बुरा ये हम नहीं कह सकते। देखो आपको ये समझना पड़ेगा कि ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चर फोन को डिजाइन करता है, फोन को बनाता है, और कई बार सामने वाले की रिक्वायरमेंट समझता है कि उसको किस टाइप का प्रोडक्ट, किस टाइप की चीजें चाहिए और कुछ चीजें उसकी तैयार रहती है। इन द एंड अगर सामने वालों से अपनी अच्छे तरीके से रिक्वायरमेंट बता दे कि क्या कैसे करना है, तो बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। और इससे फर्क नहीं पड़ता कि कंपनी ओरिजिनल प्रोडक्ट बना रही है कि कॉपी प्रोडक्ट है कि ODM है। इन द एंड लोगों को अगर अच्छा प्रोडक्ट डिलीवर हो रहा है तो आप लोगों को इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। प्रॉब्लम तब आती है जब ODM का सहारा लेके लो क्वालिटी प्रोडक्ट सब मार्केट में आते हैं, और इन्हीं लो क्वालिटी प्रोडक्ट से क्या रहता है कि मार्केट एकदम से फ्लड हो जाता है और उसके बाद लोगों का भी भरोसा उठ जाता है किसी नई कंपनी के ऊपर ट्रस्ट करने का। यही चीजें होती है। कई बार जो छोटी छोटी कंपनी जो एकदम से राइज कर गई है टी डब्ल्यू एस के सेगमेंट में, स्मार्ट वॉचेस के सेगमेंट में, सब इसी का खेल यहाँ पे खेल रही हैं। इवन स्मार्टफोन स्पेस में भी यही काम होता था, लेकिन कुछ अच्छी कंपनीज के आने के बाद मार्केट काफी अच्छे तरीके से बदल गया और सेचुरेट हो गया है, जिस कारण से आज के समय में एक मोबाइल फोन लॉन्च करना तो आसान है, लेकिन अच्छा मोबाइल फोन बना के उसे बेच पाना वो यहाँ पे डिफिकल्ट वाला टास्क है। तो यार ये भी एक चीज है, कई सारे लोग इस बात को समझते नहीं है, इस बात को जानते नहीं, तो उनको नॉलेज लेने के लिए मैंने बताया। और ये भी बताया कि अच्छा बुरा कुछ नहीं होता, इन द एंड ये रहता है कि आपको प्रोडक्ट यहाँ पे क्या डिलीवर हो रहा है। बाय द वे आप लोग इस बारे में जो भी ओपिनियन है जरूर से नीचे comment बताइए। थैंक यू बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने अगली वीडियो के अंदर। Good bye.